स्कूल से आपको जेई में बहुत एडवांटेज मिलेगा कि यार जेई करना तो है, मैं साथ साथ कैसे करूं वो समझ नहीं पाते हैं। ड्रीम को हमें रियलिटी में कन्वर्ट करना है, तो बेवड़ापंती से नहीं होने वाला। बात कही जाती है कि जो आपकी हैबिट्स रेगुलरली होती हैं, फाइनल लाइफ है उसको डिसाइड करती है। तो अब बात करते हैं कि किस तरह का टाइम टेबल होना चाहिए। तो देखो बच्चों, जैसे कि मैंने आप सभी को कमिट किया था कि आप सभी के लिए time table and study routine का वीडियो लेकर आऊंगा जेई 2025 के लिए, तो फाइनली ये वीडियो आपके सामने आ गया है। तो यार ये वीडियो में तीनों कैटेगरी के स्टूडेंट्स को मैंने डील किया है। जैसे कि कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो रेगुलरली स्कूल जाते हैं और सेल्फ स्टडी करते हैं। उसके अलावा कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो स्कूल भी जाते हैं और कोचिंग भी करते हैं, जेई का कोचिंग भी करते हैं। और तीसरे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो किसी डमी स्कूल में एनरोल्ड हैं और मेनली IIT JEE coaching पे फोकस करते हैं। तो तीनों के हिसाब से प्लानिंग थोड़ी डिफरेंट है और आप उस जो स्टडी रूटीन है उसको अपने हिसाब से अडेप्ट भी कर सकते हो, तो टेंशन लेने वाली बिल्कुल भी बात नहीं है। सबसे पहले एक बहुत प्यारा सा विजुअलाइजेशन अपन करेंगे और ये क्रिएटिव विजुअलाइजेशन कोशिश करें आप एवरी सिंगल डे जरूर करें, ठीक है। बहुत हेल्प होता है, इमेजिनेशन बहुत पावरफुल होता है, ठीक है, और ये आपकी रियलिटी में तब्दील होने के बहुत हाई चांस होते हैं। तो जस्ट इमेजिन, अभी के अभी जस्ट इमेजिन कौन से कॉलेज में आप जाना चाहते हो, ठीक है। थिंक अबाउट दैट, कौन से कॉलेज है आपका जो ड्रीम कॉलेज है जिसमें आप सही में जाना चाहते हो। सिर्फ ड्रीम को हमें रियलिटी में कन्वर्ट करना है। तो अब उस कॉलेज में इमेजिन करिए जो भी स्पोर्ट्स आपको पसंद है, just imagine the sports which you play, ठीक है। अब इमेजिन आप कॉलेज में वही स्पोर्ट्स खेल रहे हो और जैसे कि मान लीजिए आप क्रिकेट खेल रहे हो तो आपने वही टी शर्ट पहनी हुई है, जैसे कि आप आईआईटी बॉम्बे जाना चाहते हो तो आपने टी शर्ट पहनी हुई है, ब्लू कलर की आईआईटी बॉम्बे की टी शर्ट है, बैक पे टी शर्ट पे लिखा हुआ है आईआईटी बॉम्बे और फ्रंट पे आपका नाम लिखा हुआ है, मान लेते हैं चुन्नू, ठीक है, तो फ्रंट पे आपका नाम लिखा हुआ है। अब आप क्रिकेट खेल रहे हो एंड बैटिंग कर रहे हो एंड you know sixer. उसके बाद आप अपने हॉस्टल में जाते हो, मेस में जाते हो, खाना खाते हो, फिर दोस्तों से बातें करते हो, फ्यूचर की प्लानिंग करते हो, बहुत सारे डिस्कशंस करते हो। ये जो पर्टिकुलर लाइफ है, ये सोच के कैसा लग रहा है? ऑब्वियसली बहुत ही अमेजिंग लग रहा होगा ना। तो इस तरह के विजुअलाइजेशन जो है कॉलेज लाइफ के आपको रेगुलर करने पड़ेंगे, क्योंकि इसी से ही आपका जो मैनिफेस्टेशन है लाइफ में वो आएगा। ये चीज़ें बहुत ज़्यादा वर्क करती है बेटा, बहुत ज़्यादा वर्क करती है, है ना। दूसरी बात यह है कि जो भी मैं रूटीन आपको बताने वाला हूँ ये आप तभी फॉलो कर पाओगे जब आप ब्रह्मचर्य का पालन करो, फोन का यूज या तो ना ही करो, मतलब मिनिमाइज कर दो, और जब पढ़ाई के लिए अगर ऑनलाइन पढ़ते हो तो पढ़ाई के लिए अगर यूज़ करना है तो कोशिश करें लैपटॉप वगैरह का यूज़ करें, लैपटॉप या पीसी का यूज़ करें और या टैब का यूज़ करें और बस यूज़ करके उसको छोड़ दें। नहीं तो क्या है, डिस्ट्रैक्शन ऐसी रहता है, रील्स में, शॉर्ट्स में हालत ख़राब हो जाती है। इसीलिए ब्रह्मचर्य का पालन करना है, सही रूटीन फॉलो करना है, नहीं तो ये सारी बातें की बातें रह जाएंगी और जो हमारा सपना है ना, जिसको लेके हम निकले थे, वो अचीव नहीं हो पाएगा जो हम सोच रहे थे, ठीक है। तो इन बातों का ध्यान रखना बेटा। अब यहाँ पे आइए चलिए शुरू करते हैं टाइम टेबल की बात। तीन तरह के स्टूडेंट्स हैं, जैसे कि आ, ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो रेगुलर स्कूल जाते हैं लेकिन अलग से कोचिंग अभी तक उन्होंने ज्वाइन नहीं किया है and they want to plan कि यार जेई करना तो है, मैं साथ साथ कैसे करूँ वो समझ नहीं पाते हैं। आ, दूसरे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो स्कूल भी जाते हैं, कोचिंग भी जाते हैं, इनको बड़ी परेशानी होती है क्योंकि स्कूल भी कोचिंग भी समय ही नहीं मिल पाता, मैनेज ही नहीं हो पाता, ठीक है। उसके बाद है जो स्टूडेंट डमी स्कूल में जाते हैं, इनको मैनेज करना रिलेटिवली आसान है। तो भाई एक एक करके अपन डील करते हैं। सबसे पहले उन स्टूडेंट्स की बात करते हैं बच्चों जो यहाँ पे रेगुलर स्कूल गोइंग हैं और सेल्फ स्टडी कर रहे हैं and they want to plan for IIT JEE. तो देखो स्कूल जाने का, जो भी स्कूल जाते हैं, यानी जो पहला और दूसरा कैटेगरी, इसमें दोनों स्टूडेंट्स ही स्कूल जाते हैं। तो स्कूल जाने के बेटा कई फायदे होते हैं, कई सारे बेनिफिट्स होते हैं जो हमें पता नहीं होता है। हमें लगता है कि यार जेई की प्रिपरेशन हैम्पर हो रही है, ऐसा नहीं है। स्कूल में अगर ठीक से पढ़ाई हो रही है ना, अच्छे टीचर्स पढ़ा रहे हैं, ठीक पढ़ा रहे हैं, आप खुद भी इन्वॉल्व होकर पढ़ रहे हो, तो स्कूल से आपको जेई में बहुत एडवांटेज मिलेगा। एक तो क्या है कि आपका फाउंडेशन सही बन जाता है, तो जेई के क्वेश्चन या जेई का जो कंसेप्ट है वो बेटर समझ में आता है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो न्यूमेरिकल वैल्यू के क्वेश्चन आते हैं, आप सभी जानते हो कि बोर्ड्स लेवल में न्यूमेरिकल वैल्यू के कई सारे क्वेश्चन फिजिकल केमिस्ट्री में आते हैं और मैथमेटिक्स में तो वैसे ही क्वेश्चन आएंगे काफ़ी सारे। तो काफ़ी सारी प्रैक्टिस आपकी जो स्कूल में होती है वही जेई में काम आती है। कई सारे चैप्टर बच्चों ऐसे होते हैं जो बोर्ड्स में बिल्कुल वैसे ही होते हैं जैसे कि जेई में होते हैं। जैसे कि अगर हम स्टैटिस्टिक्स की बात करें या हमारे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कोई पर्टिकुलर पार्ट है उसकी बात करें, तो there are many chapters which are like boards में जैसे हैं वैसे ही जेई में है, लेवल में डिफरेंस है ही नहीं। अलॉन्ग विद that NCERT का बेस काफ़ी स्ट्रांग हो जाता है। खासतौर पे एनसीईआरटी से लाइन टू लाइन क्वेश्चन आते हैं, खासतौर पे केमिस्ट्री पे, तो बोर्ड्स की तैयारी में वो अच्छा हो जाता है। अगली बात, बोर्ड्स की तैयारी अलग से नहीं करनी पड़ती। जो बच्चा सिर्फ कोचिंग जाता है उसको लास्ट में बोर्ड्स के लिए बड़ा टेंशन होता है और बोर्ड्स के लिए अलग से टाइम लगाना पड़ता है, प्री बोर्ड्स की अलग से प्रिपरेशन करनी पड़ती है। यहाँ पे अगर आप शुरू में ही बोर्ड्स की अच्छी तैयारी कर लो, पाँच छः महीने जम के लगा के आप बोर्ड्स को तैयारी खत्म कर दो बढ़िया से, तो आपकी टेंशन फ्री हो गई। समझ में आ रहा है? तो आपके लिए बहुत सारे एडवांटेज हैं। हाँ, टाइम मैनेज करने में डिफिकल्टी आती है, वो मैं आपको हेल्प कर ही रहा हूँ, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी है कि आपके बहुत बहुत सारे एडवांटेज है बच्चे। नाउ टाइम टेबल क्यों फॉलो करना है, ठीक है, क्यों फॉलो करना है, तो भाई बहुत बहुत ऑब्वियस है यार क्यों करना है। नेचुरल सी बात है यार, इससे डिसिप्लिन आएगा और एक रूटीन बनेगा। और एक बात कही जाती है कि जो आपकी हैबिट्स रेगुलरली होती हैं वही आपका फ्यूचर आउटकम, आपकी जो फाइनल लाइफ है उसको डिसाइड करती है। तो जैसी हैबिट्स आप नेक्स्ट एक मंथ में बनाओगे ना, वही आपकी लाइफ को डिफाइन करेगी। एक चीज तो आप सभी को करना है, कमेंट सेक्शन में जिस कॉलेज में बच्चों आप जाना चाहते हो वो आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है, along with the major two three reasons that why you want to crack IIT, क्यों करना चाहते हो।
ये दो तीन रीजंस प्लस किस कॉलेज में जाना चाहते हो ये कमेंट सेक्शन में लिखना। बहुत ही इससे क्या इंस्पिरेशन मिलता है, जब ये लिखोगे ना तो आपको खुद को बहुत अच्छा लगेगा। तो अब बात करते हैं कि किस तरह का टाइम टेबल होना चाहिए। तो यहाँ पे हम बात करें, सब्जेक्ट्स हमारे पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स है। तो अब उसमें कोई सब्जेक्ट किसी को फिजिक्स मुश्किल लगता है, किसी को केमिस्ट्री, किसी को मैथमेटिक्स लगता है, तो एक प्रायोरिटी ऑर्डर है आपका, ठीक है। तो जो आपको हार्डेस्ट लगता है वो हमें सबसे पहले उस पर अटैक करना है। तो देखो नॉर्मली छः बजे उठना is a very good time, है ना। टाइम टेबल को आप अपने हिसाब से थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हो, है ना, लेकिन ज़्यादा फेरबदल मत करना, थोड़ा बहुत चेंजेस कर लेना। छः बजे उठने के बाद लगभग सिक्स टू सिक्स थर्टी या सिक्स फोर्टी के आसपास अगर हम बात करें तो आपको उठना है और भगवान से कनेक्ट करना है, ठीक है। उठना है, एक्सरसाइज करना है, टेन फिफ्टीन मिनट्स एक्सरसाइज करो, you know running, थोड़ा सा जॉगिंग, थोड़ा स्ट्रेचिंग, अच्छी फील के साथ। And now pray to the divine, जिस भी भगवान में बिलीव रखते हैं just pray to him and thank him कि जो भी आपको जिंदगी में मिला, इतना कुछ होता है आपके पास। Make a list, not right now but make a list, जिससे आपको पता लग जाएगा कितनी चीजें अपने को मिली होती है यार। Life is so so beautiful. So once you are thankful, आपको ऐसी एनर्जी मिलेगी उस डिवाइन पावर से आप सोच भी नहीं सकते। यू विल बी एक तरह से एकदम से कनेक्शन आपका एस्टेब्लिश हो जाएगा। तो सारा दिन के लिए अब तुम तैयार हो। अब तुम्हें स्कूल जाने का नॉर्मली टाइम हो जाता है, कई जगह सात बजे जाना होता है, कई जगह you know seven thirty पे भी जाना होता है। अगर स्कूल आपका थोड़ा सा लेट है तो आप एक घंटा पढ़ाई कर सकते हो। जेई के लिए you can study for one hour, ठीक है। ये वन आवर में you can plan for your day, उस दिन का प्लान भी आप बना सकते हो, uh, या उसके अलावा आप जो भी हार्डेस्ट सब्जेक्ट है जेई से रिलेटेड उसका थ्योरी पार्ट कर सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम बात करें तो अब आप ब्रेकफास्ट वगैरह करोगे और फिर आप स्कूल जाओगे। तो स्कूल कई बच्चों का सात बजे से भी होता है, कई का आठ से होता है, बड़ा वेरिएशन है, तो इसके अंदर आप अपने हिसाब से कर सकते हो इसको मैनेज। एट टू ट्वेल्व या एट टू वन भी होता है कईयों का, तो हमने एक स्टैंडर्ड एट टू टू ले लिया है। इसमें आने जाने का समय भी लगता है बच्चों को। अब यहाँ पे स्कूल के दौरान एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि स्कूल के दौरान टाइम मैनेज कैसे करें। तो ये बात ए और बी कैटेगरी वाले बच्चों के लिए बिल्कुल सिमिलर है कि स्कूल में टाइम मैनेज करना जो होता है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि स्कूल में बहुत टाइम पास होता है बहुत चीज़ों में। It happens in many schools. Class में बहुत टाइम पास होता है कई बार, कई बार टीचर्स, कई बार इट हैपन्स कि आ, बहुत ही कम चीज़ें कराई क्लास में, या क्लास के बाद बीच में ब्रेक्स में बहुत टाइम पास हो रहा है, हम पीछे बैठे हैं, क्वेश्चन ज़्यादा नहीं हो रहे हैं, तो प्रोडक्टिविटी काफ़ी कम हो जाती है। ऐसा होता है कई स्कूल्स में। तो स्कूल का अपने को यूटिलाइजेशन करना चाहिए कि स्कूल में जब भी ब्रेक मिले, जब भी कोई खाली सेशन मिले, जब भी मौका मिले ना, उस समय हमें जेई की तैयारी, क्योंकि साथ साथ आप कर पाओगे। कैसे कर पाओगे उन्होंने बताया ना, एक घंटा पहले निकाल सकते हो, एक से दो घंटा आप सुबह सुबह भी निकाल सकते हो, और अगर पाँच बजे उठते हो तो दो घंटा आराम से निकाल सकते हो, ठीक है, जेई के लिए। जेई में प्राइमरीली आपको अभी जेई मेन लेवल के पीवाईक्यू करने हैं। So you start with JEE main PYQ, JEE main PYQ करोगे और फिर मॉक टेस्ट देना शुरू करोगे, ठीक है, इससे ही कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो जो बच्चे सिर्फ स्कूल जाते हैं उनको अभी सिंपली क्या करना है, सिंपली बोर्ड्स के साथ साथ बस jee main के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करना शुरू कर दो, उससे भी आपका you know confidence buildup होना शुरू हो जाएगा। तो स्कूल के दौरान मैंने बोला बहुत ही एफिशिएंटली आपको काम करना है, पूरा इन्वॉल्व होकर काम करना है। उसके अलावा बीच बीच में थोड़ा रेस्ट करिए, अपनी एनर्जी को कंजर्व करिए। अगर एनर्जी कंजर्व नहीं रहेगी तो सारा दिन कैसे वो बात बनेगी। अब यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे एक बार लंच ब्रेक लेना है और लंच ब्रेक लेने के बाद आपको आधे से एक घंटा सो जाना है, यानी लगभग दो से ढाई बजे आप आओगे तो लगभग तीन साढ़े तीन तो ऐसे बज जाएंगे आपको, लेकिन इससे लेट मत करो, कोशिश करो कि साढ़े तीन बजे तक, ये चार हमने मैक्सिमम दिया है लेकिन चार से तो पहले पहले कोशिश करो तीन से साढ़े तीन बजे एक से डेढ़ घंटे में थोड़ा रेस्ट भी कर लिया, खाना भी खा लिया और अब एक नई शुरुआत की। रेस्ट करना बहुत ज़रूरी है ताकि रिचार्ज हो जाओगे। ये हैबिट से हो जाता है। कई बच्चे सोचते हैं कि सर आ, मैं तो जब सोता हूँ तो सो ही जाता हूँ, है ना, एक घंटा तक, डेढ़ घंटा तक, दो घंटा तक। नहीं भाई, आदत चेंज करनी पड़ेगी ना। अगर खुद पे कंट्रोल नहीं करोगे ऐसे तो तुम पाँच घंटे सो जाओ बेवड़ों की तरह, तो बेवड़ापंती से नहीं होने वाला। बात समझ में आई तुम्हें? इस बात का ध्यान रखना है कि अब इसके बाद वक्त आता है स्टडी सेशंस का। तो अब स्टडी सेशंस में यहाँ पे आपके पास लगभग तीन से चार सेशंस आप कर सकते हो, ठीक है। अब ये तीन से चार सेशंस जब आप कर सकते हो तो या तो आप एक ऐसी कोचिंग ज्वाइन कर सकते हो, अगर आपने अभी तक नहीं की कैटेगरी ए ने, तो आप एक ऐसी कोचिंग ज्वाइन कर सकते हो जहां पे सिलेबस जो है वो इस तरीके से डिफाइन किया गया है कि आप मैनेज कर पाओ टाइम। जैसे कि हम लोगों ने जो हमारा ग्लेडिएटर बैच है जिसमें one on one individualised coaching मिलती है, मेंटरशिप मिलती है, जिसमें हर बच्चे का प्लान ही हमने अलग बनाया है, मैं खुद उसको, मैंने खुद उसको डिजाइन किया है। तो अगर आप ऐसा करते हो तो it can works, it can work for you. लेकिन नॉर्मल कोचिंग मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि नॉर्मल कोचिंग्स में नॉर्मली बहुत सारे लेक्चर्स करा दिए जाते हैं तो टाइम मैनेजमेंट पॉसिबल ही नहीं होता है। You got it? क्योंकि चार घंटे लेक्चर यहाँ चलेंगे, पाँच छः घंटे वहां चले जाएंगे, तो हमारे पास दिन का सारा समय निकल जाएगा। ज्यादातर बच्चों के साथ यही दिक्कत आती है कि वो स्कूल के साथ मैनेज नहीं कर पाते। But with the Gladiator batch you can do it. अब इस बैच की डिटेल्स जो है ये मैं एक लाइव वीडियो में भी बता चुका हूं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अलॉन्ग विद that मैं यहाँ पे भी थोड़ा आपको बता दूंगा उस सोल्यूशन के बारे में। बाकी अगर आप सिर्फ सेल्फ स्टडी कर रहे हैं बेटा, तो यहाँ पे अपने पास तीन चार सेशंस पॉसिबल हैं, फोर टू सिक्स भी पॉसिबल है। फोर टू सिक्स के बाद अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे there is one more thing possible, यहाँ पे सिक्स थर्टी टू एट भी पॉसिबल है। फिर आप you know यहाँ पे सिक्स थर्टी, इसके बाद आप थोड़ा ब्रेक ले सकते हो, नौ से दस भी पढ़ सकते हो और साढ़े दस आप सो सकते हो। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो ये सेशंस आपको मिल रहे हैं, यानी तीन से चार सेशंस मिल रहे हैं आपको, लगभग हमारे पास लगभग सेवन टू एट आवर्स है क्वालिटी का। तो जैसे ग्लेडिएटर बैच में हमने दो लेक्चर्स का प्लान बनाया है, उससे भी आपका सिलेबस कंप्लीशन टेन मंथ्स में हो जाएगा। तो होता क्या है, लगभग थ्री आवर्स में लेक्चर कंप्लीट हो जाते हैं।
थ्री आवर्स में लेक्चर कंप्लीट हो जाता है तो हमारे पास फिर भी चार से पाँच घंटे बचते हैं। उस चार से पाँच घंटे में जो मटेरियल आपको दिया जाता है वो आप कर लो तो आपका काम हो जाता है। अगर आप प्योरली सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो इस समय आपको क्या करना पड़ेगा, जेई के कॉन्सेप्ट किसी न किसी किताब से पढ़ने पड़ेंगे या यूट्यूब वीडियो से देखने पड़ेंगे। अब यूट्यूब वीडियो में दिक्कत क्या है कि अच्छे तो होते हैं बहुत सारे, लेकिन ढूँढने में बड़ी परेशानी आएगी, कहाँ से क्या करूँ क्या ना करूँ, खुद से मैनेज करना वुड बी डिफिकल्ट और टाइम बल्कि उल्टा बचने की बजाय वेस्ट हो जाएगा। बात समझ में आ रही है आपको? तो इसीलिए इस बात का ध्यान रखिए कि अगर आप कोचिंग कर रहे हो, नहीं कर रहे हो, तो इट इट इज़ रिकमेंडेड कि आप एक ढंग की कोचिंग ज्वाइन कर लो, टाइम बच जाएगा आपका, ठीक है। Otherwise focus mainly on the PYQ. तो बच्चों इन सब चीजों का ध्यान रखो। अब सोने से पहले एक चीज का ध्यान रखना कि सोने से पहले again try to again connect to the God, meditate करो, प्रे करो and thank him for the day. और जो गलतियाँ की आपने उससे सीखो कि अगले दिन मैं नहीं करूँगा। अगले दिन की प्लानिंग कर लो कि अगले दिन मुझे ये ये चीजें करनी है, तो अगले दिन का प्लानिंग आज ही आप सभी को कर लेना है। अब ये करने के बाद बच्चों ओवरऑल अगर हम बात करें मंडे से संडे तक का, तो यहाँ पे जो आपके सब्जेक्ट्स हैं ये आप ले सकते हो। रोज तीनों के तीनों सब्जेक्ट लेने की जरूरत नहीं है। जो आपको डिफिकल्ट लग रहा है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल वो आप अगले दिन ले सकते हो। जैसे एक दिन आपने ईजी और मॉडरेट लेवल का ले लिया सब्जेक्ट, अगले दिन आपने मॉडरेट डिफिकल्ट ले लिया। इस तरीके से you can vary the things. और खास तौर पे सैटरडे संडे को, सैटरडे को आप प्रैक्टिस पे और रिवीजन पे फोकस कर सकते हो और फाइनल संडे को आप uh, थोड़ा रेस्ट भी कर सकते हो, लेकिन टेस्ट भी दे सकते हो, ठीक है। It is important to give test regularly. देखो बेटा, जेई में अच्छा करना है ना, तो overall what matters is to give and try more and more questions. जितने ज्यादा क्वेश्चंस आप एवरी सिंगल डे करोगे, याद रखना उतनी ही अच्छी रैंक आपकी आईआईटी में आएगी। ग्लेडिएटर बैच जो है ये मैंने बताया one on one individualised coaching है, पर्सनलाइज्ड कोचिंग है, और ये जो पर्टिकुलर बैच है ये आप सबके लिए गेम चेंजिंग होएगा, ठीक है। इसका हिस्सा बन जाना सभी के सभी बच्चों। एंड ये मैंने ही खुद से डिजाइन किया है, और जो बच्चे मुझे नहीं जानते आप मेरा प्रोफाइल देख सकते हैं। I have already taught for more than you know last more than 15 years. I was HOD at Bansal Classes Kota. Apart from that, I have taught many top 100 rankers uh, for in JEE Advanced, and uh, उसके अलावा I cleared UPSC mains in 2014 as well. तो ये सब बातें मैं इसलिए बता रहा हूँ कि भाई the thing which is designed for you बहुत सोच समझ के इंडिया में सबसे पहले हम लोग लेकर आए हैं ये चीज़, which is one on one individualised coaching for IIT JEE, जिसमें आपके हिसाब से प्लान बनेगा, क्योंकि हर बच्चे की नीड जो है ना वो अलग होती है। इसके अंदर आपको सबसे इंपॉर्टेंट बुल्सआई मेंटरशिप मिलेगी। इसके अंदर आपको एक वन ऑन वन मेंटर आपको असाइन होगा और वो आपके हिसाब से ही टाइम टेबल बनाएगा, आपके हिसाब से ही स्टडी रूटीन बनाएगा और उसी के हिसाब से गोल सेट करेगा और पूरी इस जर्नी में आपको मोटिवेट भी करेगा। अब ये जो सारे प्रोसेस हैं एक्चुअली ये हम मैं, मैंने खुद डिजाइन किए हैं आप सभी के लिए इस पर्टिकुलर बैच में, ठीक है। अलॉन्ग विद दैट बच्चों, ग्लेडिएटर बैच में you will be getting live guidance sessions from top IITian faculty. ATP star के पास सबसे ज्यादा आईआईटीएन फैकल्टीज हैं, total five IITians as well as mentors will be there for you in this particular batch, five, right. Daily live आपके डाउट सेशंस भी इसके अंदर होने वाले हैं, तो लाइव भी सेशंस मिलेंगे। उसके अलावा आप सभी को बुल्सआई करिकुलम भी मिलेगा। अब इसमें आप अगर आना चाहते हैं, if you want to be part of this particular batch, so here are the details. यहाँ पे दिए हुए हैं आपको contact number, just call them and they will help you in enrolment. ये आपको they will help you, they will guide you in the enrolment. Okay बच्चों, अब बात आती है कि जो स्टूडेंट रेगुलर स्कूल जाता है और कोचिंग जाता है, इसको सबसे बड़ी परेशानी होती है कि सर टाइम कैसे मैनेज करें। तो देखो, मैं इसमें कुछ हैक बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे टाइम टेबल तो ठीक है, क्योंकि स्कूल जाएगा तो वही सात आठ बजे के बाद स्कूल जाएगा, तो सात से एक या सात से दो स्कूल जाएगा इन जनरल। अब स्कूलिंग के टाइम को कैसे यूज करना है मैंने पहले भी बता दिया है, तो इस पर मैं दोबारा नहीं आऊंगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि कोचिंग में नॉर्मली व्हाट हैपन्स इज कि they don't plan it in such a way कि स्कूल भी मैनेज हो। ज़्यादातर कोचिंग्स 99% ऐसी हैं जो they don't plan in this way, वो नहीं सोचते कि बच्चे को क्या फर्क पड़ रहा है, ठीक है। तो उस कारण क्या होता है कि कोचिंग में भी तीन तीन क्लासेस एवरीडे होती है और उसमें बहुत टाइम वेस्ट हो जाता है बच्चे का। तो एक तो दिक्कत ये आती है कि इतना करने के बाद फिर समय ही बचता बहुत ही कम, two to three hours study करने का भी टाइम मुश्किल होता है, एग्जॉस्टेड फील करते हैं। So one of the ways कि जो चीज़ें आपने स्कूल में कवर कर ली, फर्स्ट ऑफ ऑल जो चीज़, जो चैप्टर्स का बेसिक आपने स्कूल में कवर कर लिया, कोचिंग के जो क्लासेस हैं उस पोर्शन को, बेसिक पोर्शन को करने की जरूरत नहीं है। या तो उसको फास्ट फॉरवर्ड करके कवर कर लो या सिंपली प्रॉब्लम सॉल्विंग पे फोकस करो। Let me give you an example. जैसे कि मान लीजिए आपने वेक्टर्स को स्कूल में बहुत अच्छे से कर लिया, यूनिट डायमेंशंस को स्कूल में बहुत अच्छे से कर लिया, अब उसके क्वेश्चंस जो है, तो अब जब आपकी क्लास हो रही है कोचिंग के अंदर भी वही चैप्टर चल रहा है, तो सिलेबस के अंदर ध्यान रखना है कि जब आपका वही चैप्टर वहां चल रहा है तो आपको वो फास्ट करना है। अगर उसका फास्ट कवर करोगे तो कोचिंग में आपको उतना समय लगेगा ही नहीं। खासतौर पे अगर वो ऑनलाइन है और ऑनलाइन में अगर रिकॉर्डेड है तो फास्ट फॉरवर्ड करके देख सकते हो आप। ज्यादातर बच्चे लाइव क्लासेस को भी बाद में रिकॉर्डेड फॉर्मेट में देखते हैं, मैं जानता हूँ ज्यादातर बच्चे बहुत ही कम ऐसे हैं जो लगातार लाइव उसके अंदर रहते हैं। तो इट इज बेटर कि उनको फास्ट फॉरवर्ड करके देखो और जो क्वेश्चन है उन पे फोकस करो। तो इससे क्या होगा कि बहुत सारे चैप्टर्स जो तुमने स्कूल में ऑलरेडी कवर किए हुए हैं, यहाँ पे जो लेक्चर्स हैं उसके अंदर आप मेनली प्रॉब्लम सॉल्विंग पे फोकस कर रहे हो और जो बहुत ही बेसिक थ्योरी है उसका फास्ट करके देख ले रहे हो, क्योंकि वो आपको ऑलरेडी आता है। कई बार जैसे मोल कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं, अब मान लो टीचर ने सबसे पहले ये सिखाया कि भाई मोल है क्या या स्टोइकियोमेट्री लगती कैसे, कुछ बेसिक्स। अब ये बेसिक तो स्कूल में भी करा दिए जाते हैं, बात समझ में आई? तो उस कारण क्या होता है कि बच्चा डबल डबल लग जाता है, वहां पे भी पूरा करेगा, यहाँ पे पूरा करेगा, और उसको फोमो होता है, अंदर से डर होता है कि कहीं मेरा कुछ रह तो नहीं जाएगा, कहीं सर ने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट तो नहीं बता दिया होगा। तो इसीलिए फास्ट फॉरवर्ड कर, करके देख लो, आपको पता लग जाएगा।
तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है, जिससे क्या होगा, कोचिंग का समय आप कम कर सकते हो। जिस जिस कोचिंग में, जिन लेक्चर्स में तुम्हें इतना समय लगने वाला है, वो समय बच जाएगा, ठीक है। दूसरा, जब लाइव क्लासेस रिकॉर्डेड में मिलती हैं तो उनमें क्या होता है कि बातें भी बहुत सारी टीचर्स करते हैं, क्योंकि बीच में डाउट बताएंगे, तो उससे भी बहुत टाइम वेस्ट होता है, तो उसको आप स्किप कर दो, ठीक है। तो आपको दूसरी बात है, इन लेक्चर्स के दौरान आप सबको नोट्स बनाने और लेक्चर्स में इन्वॉल्व होना है। याद रखना, मैंने पहले भी बताया और बार बार बताऊंगा, जितने ज्यादा क्वेश्चंस एवरी सिंगल डे तुम अटेम्प्ट करोगे, जितने ज्यादा क्वेश्चंस तुम एवरी डे अटेम्प्ट करोगे, उतना ही कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और एडवांस्ड में उतना ही अच्छा रैंक आएगा। अब सोचो ना, जब सारा दिन इतने सारे नंबर ऑफ आवर्स तुम स्पेंड कर रहे हो किस चीज में, लेक्चर्स में स्पेंड कर रहे हो, तो उन लेक्चर्स में अगर तुम इन्वॉल्व हो गए तभी काम होगा। नहीं तो अगर उन लेक्चर्स को मूवी की तरह ऐसे देखते रहे और दिमाग में कुछ रजिस्टर नहीं किया, खुद से पेन नहीं चलाया, खुद से लिख लिख करके नहीं देखा, नोट्स नहीं बनाए, तो समझ रहे हो, ऐसा लगेगा सर आ तो सब रहा है, क्वेश्चन नहीं बन रहे। तो क्वेश्चन बनाने हैं एवरी सिंगल डे, लगभग पचास साठ सत्तर अच्छे क्वेश्चन करने हैं। अगर अभी से पचास साठ सत्तर क्वेश्चन एवरी सिंगल डे करोगे तो बच्चों पूरे एक महीने में पंद्रह सौ दो हजार क्वेश्चन कर सकते हो। और पंद्रह सौ दो हजार क्वेश्चन अभी से लेकर डेढ़ साल तक आप लगभग बीस हजार सवाल कर सकते हो। तो इसको बोलते हैं पावर ऑफ कंपाउंडिंग, यानी छोटे-छोटे जो स्टेप्स आप एवरी सिंगल डे लेते हो, ये ओवरऑल बहुत मैग्नानिमस इंपैक्ट देते हैं और आपका जो ड्रीम आईआईटी है ना, वहां तुम, तुम्हें पहुंचा देगा ये मेथड। अब इसके बाद आपके पास क्या होता है कि जब आप कोचिंग के बाद रखते हो, जैसे इतना पाँच घंटे स्पेंड नहीं होना चाहिए कोचिंग में, मेरा मानना है तीन से चार घंटे। हमने अपने ग्लेडिएटर बैच में इसी तरीके से बच्चों के लिए प्लान किया है कि उनका टाइम जो है कोचिंग के अंदर तीन से चार घंटे ही स्पेंड हो, उससे ज्यादा स्पेंड बिल्कुल भी ना हो। और सिलेबस भी हम लोग नवंबर एंड तक कंप्लीट करा रहे हैं बच्चों का, पूरा क्लास इलेवन हो रहा है उसके अंदर, पूरा क्लास ट्वेल्व हो रहा है, दोनों की दोनों चीजें उसके अंदर हो रही है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो बचे हुए समय में आप बच्चों को ये ध्यान रखना है कि आपको मेनली जो मटेरियल दिया गया है कोचिंग में उसमें डीपीपी अच्छे से करना है और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना है। कई बार हमें शीट्स भी मिलती है, मॉड्यूल भी मिलता है, बहुत कुछ मिलता है, इतना मटेरियल आप कर नहीं पाओगे। और कई बार हम और चमत्कारी हो जाते हैं, बुक्स और खरीद लेते हैं। सोचो डीपीपी, मटेरियल, बुक्स कैसे कर पाओगे यार, रिवीजन भी तो करना होगा। और हमें फोमो होता है कि नहीं जेई के लिए ये सब तो करना ही होता है, ऐसा नहीं है। डीपीपी करना जरूरी है क्योंकि उससे आपको जो समझाया गया है क्लास में वो तुम्हारे दिमाग में बस जाएगा, क्योंकि उसमें वो प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स होती हैं जो क्लास के अंदर कराई जाती है। लेकिन बच्चों डीपीपी के साथ साथ आप बस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करो, वो भी लास्ट फाइव इयर्स के jee main के। jee main में अच्छा करोगे then focus on the JEE advance level questions, step by step जाओ, तब आपके लिए अच्छा रहेगा। और इस बेसिस पे आपको लगभग साढ़े दस तक पढ़ना पड़ेगा। लेकिन लास्ट के हाफ एन आवर मैंने आपको पहले ही बताया है क्या करना है। लास्ट के हाफ एन आवर सोने से पहले अगेन शांति से बैठ जाओ, meditate and you know think about him, the divine power जिससे हम सब लोग बने हैं, जिसके बच्चे हैं हम सब। और again think about him and say thank you. Yes, आज का दिन समाप्त है, आज की कार्यकाल समाप्त है।
देन स्लीप, ठीक है। And visualise, keep visualising about your dream college, जैसे मैंने बताया था। अब थर्ड कैटेगरी के स्टूडेंट है जिनके पास बहुत बहुत समय है, लेकिन इनको एक ही बात का ध्यान रखना है कि बोर्ड्स की तैयारी के लिए समय बाद में देना पड़ेगा। तो उस बात का ध्यान रखिए कि अभी भी बीच बीच में बोर्ड्स को कभी कभी समय दें, नहीं तो लास्ट में बहुत डर लग जाता है। 75% लाना भी इतना सिंपल नहीं होता है कई बार। आप भी जो डमी स्कूल में स्टूडेंट्स हैं वो 6 या 7 बजे उठ सकते हैं, अपने हिसाब से इसको रूटीन को चेंज कर सकते हैं थोड़ा बहुत माइनर। अच्छा, ये जो रूटीन है बच्चों, ये मैं कहाँ पे डाल रहा हूँ, ये जो पूरा रूटीन वाला सिस्टम है, I am bringing this to our Telegram channel, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल पे मैंने अपलोड कर दिया है, वहां से आप इसको ले लेना और उसके हिसाब से अपने इसको कस्टमाइज कर लेना अपने हिसाब से। गॉट इट बेटा? अब यहाँ पे आप लगभग अगर हम बात करें तो 8 के बजे के बाद से, अगर 8 बजे की बात करें तो 8 बजे के बाद से यू कैन स्टार्ट स्टडिंग। तो आपको नॉर्मली कई बच्चों की कोचिंग शाम को होती है जो लाइव क्लास करते हैं, कईयों की सुबह होती है। मेरा मानना है सुबह इज द बेस्ट वे। अगर आप 8 बजे शुरू करते हो तो लगभग ग्यारह बारह बजे तक 4 आवर्स में आप सब कर सकते हो। लगभग 8 टू 12 में आप अपने लेक्चर्स कवर कर सकते हो। ये करने के बाद आप क्या कर सकते हो, अब बात आती है कि आपको जो होमवर्क दिया गया है वो कंप्लीट करना है। बहुत समय है आपके पास, तो आप लगभग काफी टाइम निकाल सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपको 12 से 2 जो है काम करना है, लंच भी कर लेना है। अब 2 से 4 पावर नैप नहीं लेना, ये जो हमारे डिजाइनर है वो कई बार जोश में आ जाते हैं तो वो ऐसा करते हैं, पावर नैप, नैप बहुत छोटा था, 15 मिनट 20 मिनट, आपको थोड़ा बहुत ये मान लीजिए लगभग हाफ एन आवर करीब का ब्रेक लेना है या 1 घंटे का मैक्स, 1 घंटे से ज्यादा नहीं, ठीक है। और उसके बाद पढ़ाई शुरू कर देनी है। तो आपके पास अब सेशन है, ये वही बोल रहा हूँ कि जो शाम को करने वाला है उसके लिए अलग गेम है। शाम को जो कोचिंग कर रहा है उससे पहले सो के जाएगा, अच्छा रहेगा, लेकिन इससे पहले मैं, मेरा मानना है सुबह कर लो तो that would be the best way. और शाम के इस समय अपना सिलेबस कंप्लीट करो। लेकिन एवरीडे बच्चों ये जो सेशन है ना, जैसे शाम वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें आप रिवीजन कर रहे हो। अब रिवीजन में ध्यान रखना सिर्फ पन्ने नहीं पलटने, जो भी आप देख रहे हो, जो भी आप देख रहे हो उसको लिख लिख कर देखना, यानी जो भी चल रहा है, जो भी आपने आज सारा दिन किया, समझा, उसको लिख लिख कर, पूरे पॉइंट्स नहीं, की पॉइंट्स को लिख के देखो, और कुछ अच्छे क्वेश्चन है तो उसको रीअटेम्प्ट करो और प्रैक्टिस पे ज्यादा ध्यान दो। यानी ये टाइम होना चाहिए revision and practice, all these things, ठीक है। तो लास्ट के 2-3 घंटे एवरी डे आप रिवीजन प्रैक्टिस कर रहे हो, जिसमें पुराना जो पर्टिकुलर पार्ट है उसका भी रिवीजन प्रैक्टिस आप कर सकते हो बच्चों, है ना। और 10 बजे से 11, इवन 11 P M is fine, ठीक है। 11 P M is good for you, 11 to 6 is good, क्योंकि दिन में भी आप रेस्ट कर रहे हो तो 11 टू 6 इज फाइन, क्योंकि एक साउंड स्लीप बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो 11 टू 6 रात को हो गया और दिन में 1 घंटा, टोटल 7 टू 8 आवर्स की स्लीप है, that is good enough for you. अब जैसे कि मैंने बताया था बच्चों, ये सारी बातें आप तभी फॉलो कर सकते हो, you can do all this only when you follow brahmacharya. जितना अपनी जो ये एनर्जीज है ना, सेक्सुअल एनर्जीज, इनको जितना प्रिजर्व रखोगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा, चाहे मेल है फीमेल है, गर्ल बॉय अदर्स कुछ भी है।
इनको प्रिजर्व रखो और मन नहीं तो अशांति रहेगा, ठीक है। और इसके लिए फोन को मैंने बोला है, या अगर मजबूरी ना हो तो यूज ही मत करो, नहीं तो वो तो बना ही इसलिए है, स्मार्टफोन बना ही इसलिए है टू मेक यू डम, ठीक है। तो वो आपको परेशानी करेगा, आपका फोकस अटेंशन स्पैन को कम करेगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है अपने को। उसके अलावा मन को शांत करने के लिए मेडिटेशन होता है, प्रे करना बहुत अच्छा तरीका होता है, भगवान से आराम से बात करो। मंत्र जाप या नाम जप जो होता है वो बहुत हेल्पफुल होता है, या बैकग्राउंड में मंत्राज चलते रहे वो भी बहुत हेल्पफुल होता है। इस प्रोसेस की वजह से ही आपकी डिस्ट्रैक्शंस अवॉइड होंगी। जिस भी तरह के परेशानियां या डिस्ट्रैक्शन होता है ना कि सर कंट्रोल नहीं होता, कंट्रोल नहीं होता, अरे ठुल्लू नंबर वन जो मैं बता रहा हूँ ये करके देख, ये रूटीन फॉलो करके देख, एवरीडे एक्सरसाइज करके देख, ये तीन चार चीजें करेगा तो काम हो जाएगा। क्योंकि अगर दिमाग में बैड इनपुट नहीं जाएगा, बैड थॉट्स नहीं आएंगे तो सब सही रहेगा। तो ऐसे फ्रेंड से दूर हो जाइए जिनका माहौल, जो माहौल खराब कर रहे हैं, मतलब आपका ओवरऑल गलत डायरेक्शन में आपको लेके जा रहे हैं। अगर आप वो खुद वो फ्रेंड है कि सर मैं ही सबको बिगाड़ता हूँ, तो ठुल्लू खुद भी ठीक हो जाओ, खुद भी ठीक हो जाओ और दूसरों को भी मतलब बिगाड़ो मत, ठीक है। समझ आ रही बात? तो ओवरऑल अपनी एनर्जी जितनी पॉजिटिव रखोगे, देखो एक बात कही जाती है कि as you think you become, if you think yourself as a weak you will become weak, if you think yourself as a strong you will become strong. तो थिंक केयरफुली। अब क्या होता है, हमारी थिंकिंग पे हमारा कंट्रोल अगर नहीं होगा तो काम गड़बड़ है, कुछ भी होएगा लाइफ में। अगर मान लीजिए थिंकिंग हमारे सारे दिन हमारे दिमाग में लस्ट की है, परेशान है, नेगेटिव थॉट्स हैं, तो लाइफ में वही प्रोजेक्ट होगा। लेकिन वहीं पे अगर हमारी थिंकिंग में अच्छे थॉट्स हैं, पावर के थॉट्स हैं, स्ट्रेंथ के थॉट्स हैं, और ये थॉट्स हैं कि यार यस मैं करके दिखाऊंगा, तो कोई दिक्कत किसी भी तरह की आने ही नहीं वाली। आप अपना जो गोल है वो अचीव करके रहोगे। और जो बातें बच्चों मैंने बताई है, you have to remember all this, तभी आप बहुत अच्छा करने वाले हो। यस एवरीवन। एंड बच्चों आप में से वो स्टूडेंट सारे के सारे जो मैंने पहले ही बताया कि आप सबके लिए हमने one on one individualised coaching बनाई है भाई, इसका फायदा उठाओ सभी के सभी। ग्लेडिएटर बैच का हिस्सा बनो जिसमें आपको वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी, एंड ये सब मैंने ही डिजाइन किया है, तो इसका हिस्सा बनिए सभी के सभी, चाहे किसी भी कैटेगरी में लाई करते हैं, इसमें प्लान सबके लिए अलग है, तो इसका फायदा उठाइए ताकि आपका जो रैंक है, आपके जो मार्क्स हैं मॉक टेस्ट में वो बढ़े, पचास नंबर, साठ नंबर, सत्तर नंबर, और आपका जो कॉलेज है अगर आपको एनआईटी इलाहाबाद मिल रहा था तो आपको आईआईटी दिल्ली तक पहुंचा दें हम लोग, ये हमारा पर्पस है, ठीक है बेटा। और अगर आप फॉर एग्जांपल अभी किसी प्राइवेट कॉलेज में जाने वाले थे नॉर्मल में, उससे आप एनआईटी में पहुंच जाओ, हमारा पर्पस ये है कि जिस भी लेवल पे बच्चा है वो यहाँ से यहाँ पे पहुंच जाए, that is our purpose with this gladiator batch. तो इसका फायदा आप सभी जरूर उठाइएगा, एंड डिस्क्रिप्शन में इसकी डिटेल दी भी हुई है, नंबर्स यहाँ दिए हुए हैं, you can call us directly और WhatsApp us to enrol. Okay बच्चों, अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, लाइक जरूर कर दीजिएगा, आपका सपोर्ट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। बाय बाय बच्चों, take care and love you all.